हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो बे? कैसे हैं आप लोग? माई बाप हैं आप लोग हैं, वरना वीडियो लाइक नहीं करेंगे, सब्सक्राइब नहीं करेंगे। तो आज एक बहुत अद्भुत रेसिपी लेके आया हूँ, बहुत समय बचेगा और आप एक अद्भुत किस्म का व्यंजन आप अपने घर वालों को प्रस्तुत कर पाएंगे, उन्हें ठुसवा पाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि 300 ग्राम मैदा ले लेना है, हाँ मैदा ही लेना है, है ना। उसके बाद इसमें नमकवा डाल देना है, तनका सनी नमकवा है, ठीक है। उसके बाद इसमें खाने का सोडा दो से तीन चुटकी, ऐसे चुटकी है ना, चुटकी भर सिंदूर की कीमत, वही तीन चुटकी सोडा अच्छी तरह पहले मिला लीजिएगा। उसके बाद तत्पश्चात हम इसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे। उसके पश्चात हम इसमें डाल देंगे दही, ये भी दो चम्मच आपको डाल देनी है। उसके बाद हम पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करके इसको अच्छी तरह मलेंगे। अच्छी तरह आपको इसको मलना है। बहुत लोग इसमें घाई कर देते हैं और सब गुड़ गोबर हो जाता है। गुड़ गोबर नहीं करनी मेरे दोस्त, अगर ये जो रेसिपी आपने देख रहे हैं ना, उसको ऐसे नहीं करना। अच्छी तरह गूंदिएगा, थोड़ा सॉफ्ट डो तैयार करिएगा, ये थोड़ा फ्लफी होगा। ढक के सुस्ताने दीजिएगा दस पंद्रह मिनट तक। पंद्रह मिनट के बाद एक बड़ा सा आपको डो लेना है, मतलब दो पराठे के जितना आपको डो लेना है। इसको बेलना है, बड़ा बेलना है, पतला बेलना है, याद रखिएगा। दो पराठे के जितना एक डो लेना है, उसको बेलना है। बेलने के बाद इसमें हम थोड़ा गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी थोड़ी, थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे ये नमक, कसूरी मेथी आपको इसमें ऐड कर देनी है थोड़ी सी। उसके बाद तेल, मतलब तेल डाल देना है दो चम्मच, और दो चम्मच तेल डालने के बाद हम इसको सहलाएंगे। आय हाय, देखा जैसे गोरी के गाल, ऐसे सहलाना है, ठीक है। गोरी के गाल ही तो हैं, गोरा लग रहा है ये पूरी तरह। तो चारों पांचों तरफ आपको इसको कोने कोने तक सहला देना है। इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया जो होता है वो डाल देंगे। अब इसको रोल करना है, टाइट रोल करना है, सिंपली रोल करना है, ऐसे घुमा घुमा के, घुमा घुमा के, ऐसा इसको रोल कर लेना है घुमा घुमा के, ठीक है। सुस्ता लीजिए। उसके बाद फिर से इसको जब ये गोल गोल हो जाए तो फिर से ऐसे गोल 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 एक ही डायरेक्शन में, देखिए ऐसे ऐसे करके गोल गोल घुमा लेना। एक ठुट्टी बचेगी, इसके पिछवाड़े में ऐसे घुसड़ देनी है, ऐसे दबा के घुसड़नी है, और ये हो गया तैयार। अब क्या करना है, अब इसको बीचों बीच कट करना है। जी हाँ, बीचों बीच, ये देख रहे हैं, एकदम बीचों बीच आपको इसको कट करना है। इसको दो भागों में बांट देना है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बट गया, वाह जी, देखा कमाल का है ना। अब आपको क्या करना है, अब इसके ऊपर ये देखिए मैंने सब कट करके रख लिया। पहले आपको ये प्रिपरेशन कर लेनी है। उसके ऊपर थोड़ा हरा धनिया छिड़क देंगे और ये ऑप्शनल है। हम्म? आप तिल भी डाल सकते हैं, तिल के दाने। अब इसको थोड़ा सा प्रेस करते प्रेस करते करते हम इसको फैला लेंगे। पराठे के जितने का आकार इसको दे देंगे, उतना बड़ा तो नहीं होगा, थोड़ा छोटा सा होगा, ठीक है। अब सीधे ये देखिए हो चुका है। अब सीधे हम तवे पे डाल देंगे। अब तवे पे आपको थोड़ा थोड़ा दोनों तरफ से पहले सेकना है। फिर अगर आपके पास घी है, तो वो डाल दीजिएगा, ऑयल डाल दीजिएगा, लेकिन बटर मत डालिएगा, बटर बहुत ड्राई हो जाएगा। अब क्रिस्प होने तक आपको इसको सेकना है, ठीक है, अच्छी तरह सेकना है। अब मैंने दिखाने के लिए आपको पहले एक अच्छी तरह ऐसे सेक के बता दिया है। इसकी साइज़ थोड़ी छोटी होगी, तो अगर आपके पास तवा थोड़ा सा बड़ा है तो आप ऐसे तीन तीन पीसेस, दो दो पीसेस करके भी सेक सकते हैं, समय बचा सकते हैं, ठीक है। तो ये बन के तैयार हो चुका है masala lachha paratha, और गजब की रेसिपी है और थोड़ा नया तरीके से मैंने बताया तो अच्छा लगा होगा यार। देखा करो वीडियो, शेयर किया करो और सब्जी कोई भी मिल जाए ठूस लिया करो। क्या बात है, मिलता हूँ।